हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK VERMA ELECTRICAL पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इस वीडियो हम तीन चार टॉपिक हैं उनको कवर करेंगे। यानी uppcl tg2 608 vacancy के एवज में हमने एक आरटीआई फाइल की थी। मैंने जैसा कि मैंने आपको एक पिछली वीडियो में बताया था कि मैंने एक आरटीआई फाइल की है कि इसके में कितने पदों पर आवेदन हुआ है और पूरा कैटेगरी वाइज आपको इसमें जवाब मांगा गया था, तो आरटीआई की तरफ से जवाब सटीक नहीं मिला है। तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि आरटीआई से क्या जवाब मिला है और दूसरा uprvunl आपकी जो वैकेंसी से एक अपडेट निकल कर आई है उस पर भी आप इस पर भी चर्चा करेंगे और एक वैकेंसी अपडेट को भी लेकर ये वीडियो आपकी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो चलिए फिर दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करेंगे राज्य विद्युत परिषद प्राविधिक कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश की तरफ से ये एक नोटिफिकेशन है, यानी उत्पाद निगम शाखा अनपरा सोनभद्र उत्तर प्रदेश से प्रकाशित किया गया है। आप इसके अध्यक्ष श्री विजय बहादुर जी और सचिव अनिल कुमार यादव और कोषाध्यक्ष जो हैं आपके श्री डी एन भगत जी, इस प्रकार करके दिए गए हैं। डेट की बात करें तो 18 फरवरी 2021 की इसमें डेट दी गई है और आपका पत्रांक संख्या भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये वाला पत्रांक संख्या इसमें आपको दिखाई दे जाएगा, ये वाला। और सेवा में श्रीमान जी मुख्य अभियंता स्तर वन अनपरा तापीय परियोजना अनपरा सोनभद्र उत्तर प्रदेश। तो चलिए फिर आगे भी देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों विषय आपका क्या है, यानी टीजी टू के रिक्त पदों की सीधी भर्ती द्वारा भरा जाने के संबंध में। दोस्तों बार बार ये संघर्ष किया जा रहा है कि जितने भी वैकेंसी रिक्त पदी हैं या, या आपकी यूपीपीसीएल हो आपका, यानी और इसके विपरीत आपका यूपीआरवीएनएल, यानी कोई भी डिपार्टमेंट, दोनों डिपार्टमेंट्स में यूपीपीसीएल में आपका इकतालीस सौ दो लाइनमैन वैकेंसी के लिए बहुत ही ज़्यादा संघर्ष चल रहा है और uprvunl में टीजी टू की रिक्त पदों के संबंध में ये सूचना है। यानी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, महोदय संघ आपके संज्ञान में लाना चाहता है कि अनपरा परियोजना में टीजी टू की भारी कमी है। तकनीकी कर्मचारी निगमही हो ध्यान में रखकर एक साथ कई कार्यस्थलों पर कार्य कर रहे हैं। टेक्नीशियन की भारी कमी के कारण कार्यस्थल बगैर तकनीकी कर्मचारी के ही चल रहा है, जिसमें हमेशा दुर्घटना की संभावना बनी रहती है। सामान्य पाली में टेक्नीशियन की भारी कमी है, जिससे के कारण कई खंडों में सामान्य पाली के बाद भी परियोजना में आकर कार्य करना पड़ रहा है। इसके अलावा दिन प्रतिदिन प्रत्येक खंड में रिटायरमेंट होने एवं प्रोन्नत होने के बाद भी तकनीकी कर्मचारियों की संख्या में कमी होती जा रही है, फिर भी नई भर्ती प्रक्रिया नहीं हो पा रही है।
जो कि टेक्निकल संवर्ग के साथ घोर अन्याय है। अतः आपसे मांग, आपसे संघ मांग करता है कि टी जी टू की भर्ती प्रक्रिया उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पाद निगम लिमिटेड मुख्यालय शक्ति भवन लखनऊ से कराने का कष्ट करें। तो दोस्तों आपने देख लिया होगा कि इन भर्तियों को कराने का कितना प्रयास किया जा रहा है। तो दोस्तों आप भी इनमें अपना सहयोग कर सकते हैं, जहां भी ये आपका सहायता की जा सकती है आप उसमें अपना सहयोग दे सकते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे अनिल कुमार यादव जी हैं, राज्य विद्युत प्राविधिक कर्मचारी के संघ के आपके सचिव हैं। और आगे चलते हैं दोस्तों, और जो इसकी प्रतिलिपि है वो सभी डिपार्टमेंट को भेजी जा चुकी है, यानी शक्ति भवन लखनऊ और इत्यादि जगह भी आपकी इसकी प्रतिलिपि भेजी जा चुकी है। तो दोस्तों दूसरी इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं, यानी अवधेश कुमार वर्मा जी, ये भी इसमें आपका इन्होंने भी ज़्यादा प्रयास किए हैं, काफ़ी बच्चों की सहायता के चक्कर में रहते हैं और ज़्यादातर ये वैकेंसी की बात ही करते रहते हैं, यानी कंपनियों पर उपभोक्ताओं की निकल रही राशि एक एवज में कम की जाए। यानी आप यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, इसे देख लेते हैं एक बार। कंपनियों पर उपभोक्ता की निकल रही राशि एवज में कमी की जाए बिजली की दरें, यानी राज्य विद्युत उपभोक्ता परिषद बिजली कंपनियों पर उपभोक्ताओं के निकल रहे उन्नीस हज़ार पाँच सौ सैंतीस करोड़ रुपए के एवज में बिजली दरों की कमी की मांग की जाए। साथ ही घरेलू उपभोक्ताओं व किसानों को बकाया बिल पर सौ प्रतिशत आपका ब्याज माफ़ी की जाए। और दोस्तों इन्होंने काफ़ी इसमें अपने अपने इन्होंने अपने सुझाव दिए हैं। और बात करते हैं जो इम्पोर्टेंट बात है उस पर आप देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप इन्होंने एक इम्पोर्टेंट यहाँ पर एक बात कही है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे वर, वर्मा ने प्रदेश में बिजली उपभोक्ताओं की संख्या के अनुपात में बिजली कंपनियों के रिक्त पदों पर नियुक्ति कराने की भी मांग उठाई है ताकि लोगों को बेहतर सुविधा उपलब्ध हो सके। तो दोस्तों ये काफ़ी प्रयास कर रहे हैं हम हमारे जो आपके अवधेश कुमार वर्मा जी हैं, इन्होंने ऊर्जा मंत्री, ये आपके हमारे ऊर्जा मंत्री हैं और ये अवधेश कुमार वर्मा जी हैं, ये इन्होंने इसको इनके लिए एक विज्ञापन सौंपा है सौंपा है वैकेंसी को लेकर। तो दोस्तों देखते हैं इसका कितना प्रभाव रहता है, यानी आने वाले समय में वैकेंसी आपको यदि प्रभाव अधिक रहता है तो वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती हैं। काफ़ी कदम उठाए जा रहे हैं वैकेंसियों को लेकर। तो दोस्तों एक ये भी आपकी पेपर की कटिंग है, इसमें भी इसी प्रकार की बातें की गई हैं, यानी अवधेश कुमार वर्मा जी काफ़ी सहयोग कर रहे हैं बच्चों का, वैकेंसियों को निकालने में निकालने में इनका बहुत ज़्यादा सहयोग किया जा रहा है इनके द्वारा। तो दोस्तों अब चलते हैं मेन इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन थी, यानी आपकी आरटीआई से क्या जवाब आया था और क्या-क्या सवाल वहाँ पर रखे गए थे, मैं आपको एक बार उनको फिर दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अब ये मेन बात करते हैं आरटीआई के ऊपर, यानी आरटीआई जो डाली गई थी वहाँ पर ये कुछ क्वेश्चन इसमें रखे गए थे। तो इसमें यानी dear sir I no want that how many candidate apply form in advertise number three B S A दो हज़ार बीस technician electrical U P P C L T G two छः सौ आठ वैकेंसी। यानी इनसे पूछा गया था कि जो थ्री बी एस ए दो हज़ार बीस का जो नोटिफिकेशन था टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल यानी टी जी टू से संबंधित, उसमें कितने बच्चों ने आप, आपका फॉर्म फिल किया गया था। यानी how many student apply form please define it category wise, यानी कितने बच्चों ने फॉर्म फिल किया है और उसका कैटेगरी वाइज में इनको जानकारी मांगी गई थी। और दूसरा जो क्वेश्चन था इसमें यहाँ पर आपको दिया गया था when it's exam conduct in future please specify exam date, यानी फ्यूचर में एग्जाम जो आपका कब तक हो सकता है इसके बारे में कोई स्पेसिफिक डेट उसको बताना है। तो ये दो क्वेश्चन थे। तो चलिए कुछ सटीक जवाब नहीं मिला है इन क्वेश्चन को लेकर, तो चलिए फिर एक बार इन पर नज़र मार लेते हैं, यानी क्या जवाब उससे विभाग की तरफ से क्या जवाब दिया गया है इस आरटीआई को लेकर। तो दोस्तों ये वो आरटीआई का जवाब है, यानी विद्युत सेवा आयोग Uttar Pradesh power corporation limited Uttar Pradesh सरकार का उपक्रम एसएलडीसी परिसर निकट मंत्री आवास विभूति खंड फेज टू गोमती नगर लखनऊ। यानी यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 18 फरवरी 2021 को ये वहाँ से अपडेट किया गया है इस नोटिफिकेशन को, और मैंने जिनकी बेसिक सी जानकारी है वो पर्सनली जानकारी मैं यहाँ पर वो छिपा दी गई हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको साफ-साफ दिखाया गया होगा, यानी विषय जो आपका था, एक मिनट एक बार थोड़ा इसमें वो करते हैं, यानी आपका जो विषय था आपका सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत मांगी गई सूचना के संबंध में, यानी उपयुक्त जो विषय था आपका ऑनलाइन आपकी आरटीआई फाइल की गई थी और दिनांक 24 जनवरी 2021 को आरटीआई फाइल की गई थी, और उसमें एक और दो जो आपके आपके थे यहाँ पर, यानी दो क्वेश्चन पूछे गए थे, उसके, उसके एवज में ये यहाँ पर इसके जवाब दिए गए हैं। यानी चयन प्रक्रिया जो आपकी है चयन प्रक्रियाधीन है, चयनोपरांत सूचना प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इससे पहले भी मैंने आरटीआई के संबंध में एक वीडियो बनाई थी, यानी वहाँ पर भी UPRVUNL TG2 के जो इसमें फॉर्म अप्लाई किए थे उनके बारे में इसकी जानकारी मांगी थी और उसकी परीक्षा के बारे में पूछा गया था, यानी कब तक परीक्षा हो सकती है और कितने बच्चों ने फॉर्म किया है। तो वहाँ पर भी यही बोल दिया गया था कि चयन प्रक्रिया, प्रक्रियाधीन है, चयन उपरांत सूचना प्राप्त कर सकते हैं। और इस, इसमें भी आपको यही आपको इसमें जवाब मिला है। तो दोस्तों यूपीपीसीएल ऐसे कोई जवाब नहीं देता है, यानी इससे अगर इसकी जानकारी इस भर्ती के पश्चात मांगी जाती तो शायद इसके जवाब मिल सकते थे। वैसे आप सभी को एक बार मैं फिर बता देना चाहता हूँ कि यूपीपीसीएल टीजी टू के जो आपके जो आवेदन किए गए हैं वो लगभग एक लाख बच्चों ने इसके लिए आवेदन किया है। यानी आपने देखा होगा दोस्तों कोरोना के काल में जब वहाँ पर इसमें टी जी टू को विरोध किया जा रहा था प्राइवेटाइजेशन को लेकर, तो वहाँ पर इसके उसमें एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था कि इसके कितने लगभग एक, एक लाख बच्चों ने फार्म इसमें अप्लाई किया गया था। यही वहाँ से जानकारी उस नोटिफिकेशन के द्वारा द्वारा मिली थी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको डाउट क्लियर होगा होगा। यानी मेरे इसमें पिछले एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था, मैंने सोचा कि आरटीआई से एक जवाब फिर दोबारा मांगा जाए, तो वहाँ से कोई सटीक जवाब नहीं मिला है। तो दोस्तों लगभग एक लाख बच्चों ने UPPCL TG2 608 vacancy के लिए फार्म इसमें फिल किया है, जैसा कि आप पहले भी जानते थे, लेकिन मैं जान रहा था कि कैटेगरी वाइज कितने कितने बच्चों ने किस किस कैटेगरी में फार्म फिल किया है। तो दोस्तों फाइनली वहाँ से कोई जानकारी इस प्रकार की नहीं मिली है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ज़्यादातर ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ। तो thank you for watching this video, see you next time.